नमस्कार मित्रों में हर्च रुआए आपको बहुत-बहुत स्वागत करता हूए को और ने कमाल के फ्रेश टेक्निस अपसोड में आप देख रहे हैं टेक्निस का एपीजोड नबर 488 इस तरह के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को तबाएं साथ में आल बटन को टैप करते धन्यवाद पहली खबर की बात करत वीए निकल के आरिये टॉप अपस को लेके जैसा कि आपको मालू में 2019 अब खत्म होने को आया है लगभग कुछ समय आपको देखने को मिल गया है लगग 10 से 11 दिन आपको बताना चाहूँगा यहाँ पे टॉप अपस की जानकारी दी गई है टॉप 10 अपस और टॉप 10 गेम्स के बारे में यह एक नया सरवे निकल के आया है पॉपलर अप एनलेटिक कंपनी अप इनी के तरब से यहाँ पे अगर टॉप 10 आप की बात करें तो यहाँ पे ज को घवाटा है गां और टाक करेक्वत गृट्स के देखने को मिलता है जो फेस्टबू की योर्ज सही आता है नंबर फॉर पै प्को टिक-enesहाट गाम इलता है करनी को मिलता तरब से याप को पे Spotify एक music platform अगर गेम की चर्चा करें तो नमबर बन पर आपको देखने को मिलता है Free Fire, नमबर टू पर PUBG Mobile, नमबर थी पर सबस्ट आपको देखने को मिलता है नमबर फॉर पर आपको देखने को मिलता है Color Bub 3D, उसके बाद आपको देखने को मिलता है Fun Race 3D, फिर Run Race 3D, उसके बाद आपको देखने को मिलता है My Talking Tom 2, उसके बाद Homescapes देखने को मिलता है 9 में नमबर पर Stack Paul देखने को मिलता है और 10 में नमबर पर आपको देखने को मिलता है Call on Duty अगली खबर की बात करज़ यह निकल के R.E.I.T. Tesla की तरफ से जिहाँ popular electric car maker Tesla आपको बताना चाहूंगा एक नया patent file किया गया है यह जो patent है यहाँ पर आपको देखने को मिलता है Pulse Laser Cleaning आपको बताना चाहूंगा Tesla एक electronic car maker company और इनके और से बहुत सारे innovation आपको बराबर देखने को मिलता ही रहते है एक और नया कमाल का innovation आपको बहुत ही जल देखने को मिलेगा जैसा कि आपको मालूमें गाड़ी पे आपको एक बाइपर देखने को मिलता है गाड़ी में आगे की और clean करने के लिए बाइप करने के लिए अगर किसी पर करकार की कोई दिक्कत होती है तो अब यहाँ पे भी आपको technology देखने को मिलेगा बहुत कमाल का यहाँ पे जो Tesla का यह नया technology है आपको देखने को मिलेगा laser viper technology अगली खिबर की बात करें तो यह निकल के आरी यह Google की view देख सकते हैं काफी कमाल की clarity में 3D में तो यह जो street view का feature है जो Google की और से महिया कराया जाता है एक नया report निकल के आया सीनेट के माधें से जिसके तोर पर यह जानकारी दी जा रही है कि लगभग 10 mile आपको 10 million mile जो है street view का complete हो चुका है इस अगर आप kilometer में convert करके देखे तो ल आपको street view मुहयक कराने लगेगा फिलाल के लिए तो बहुत जगा का street view उपलब्द नहीं है लेकिन आने वाले दिनों में जिस तेज रपतार से गराब बढ़ रहा है इसे तो यही ग्यात होता है कि आने वाले कुछ दिनों में हमें हर एक इलाका का लगभग street view देखना मिलन 2019 में लेकिन अंदाजा है next year 2020 तक यह जो बिजने से और अधिक जा सकता है 15 बिलियन डॉलर तक इससे यह पता चलता है कि अपल का कितना के रिज है और इस परकार का क्यार एपल के द्वारा ही किया गया उसके बाद बहुत सारे copies आने लगे इसके और भी बहुत सारी कंपनी इस परकार की कार करने लगी अगली ख़बर की बात करें तो यह निकल क्या रही एक स्टडी को लेके एक स्टडी एक सोध हाल में ही किया गया था मैंचेस्टर इनवर्सिटी के सोध करताओ के द्वारा यह जो सोध था वो ब्लू लाइट फिल्टर को मद्नजार रखते मैं आपको बतना चाहूंगा ब्लू लाइट फिल्टर का हम लोग परियोग करते अपने स्मार्ट फोन में अगर हम उसे अंधिरे में या फिर नाइट में यूज कर रहे हैं तो ताकि हम वहाँ पे ब्लू लाइट फिल्टर को परियोग कर लेते हैं आन कर लेते हैं ताकि हम पर जो conclusion सामने निकल के आया, उससे आखिरकार यहां ग्यात होता है, कि जतना effective हम लोग सोचते हैं, कि जतना यह effective है, आखिरकार वो उतना effective नहीं निकल के आया, इस सोध गया अनुसार, अगली खिपर की बात करें तो यह निकल के आ रही है, हुआबे की तरफ से, हुआबे की और से एक नया patent किया गया है, आपको दिखाना चाहूँगा यह जो patent है, एक triple camera वाले smartphone को लेके है, और यहाँ पर flip camera देखने को मिलेगा, हाल में ही, एसस ने भी अपने कमाल की device को launch किया था, जहाँ पर flip camera देखने को मिलता था, लेकिन आपको वहाँ पर two flip camera देखने को मिलते लेकिन इस patent के माधियम से यहाँ जानकारी देखने को मिल रही है, कि Huawei Cure से एक नया कमाल का smartphone बहुत ही जल्द देखने को मिलेगा, जहां पर आपको triple camera देखने को मिलेगा, और वो भी flip होगा, तो खैर देखने वाली बात है कि Huawei कब तक इस device को launch करता है, और इसके साथ क्या कम करता है, अगली ख़बर की बात करती यह निकल के आ रही है, पोको को लेके, पोको के general manager ने पोको पर कुछ बयान दिया है, एक user ने tweet करके पूछा था पोको से related कुछ जानकारी, तो यहां पर उनके दोरा जानकारी दिया गया, कि पोको 2020 में कुछ और नया कर सकता है, यानि क इससे यहां ग्यात होता है कि पोको का F2 जो है, इस बार तो नहीं आने वाला है, 2019 में, 2020 में ही आएगा, लेकिन यहां confirm हो रहा है कि पोको की और से नया smart phones आएंगे, यानि कि पोको अभी भी continue है, पोको F2 अभी आएगा, यह बंद नहीं हुआ है, साउमी की और से लांच किय गया, पोको F1 बाड़ा कमाल का डिवाइस था, अपने समय में जब उसे लांच किया गया था, तो अपने प्राइस के हिसाब से काफी कमाल का डिवाइस था, और अब पोको F2 से भी हम उमीद कर सकते हैं, यह बिलकुल कमाल का flexible लेवल का डिवाइस होगा, जो हमें बजट कम प्राइस में देखने का मिल जाएगा, हमारे बजट के अंदर देखने का मिल जाएगा, मुझे उमीद है, आपको हमारे रोड़ से दिया गया टेकनियूस का यह एपिसोर पसंदेया होगा, इसी पर कारके टेकनिस अपसोर देखने के लिए, प्लीज सब्सक्राइब कर एपिसोर में इतना ही मिलता है, एपिसोर में तब तक के लिए, जैहिन, पंदर मात्रम